सामान्य कामकाज से जुड़ी हुई एक महिला के घर को निशाना बनाकर चोरों ने नकदी रकम और जेवरात की चोरी कर ली। अपने रिश्तेदार के यहाँ आयोजित वैवाहिक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए महिला गई हुई थी। इस दौरान यह घटना हुई। दर्री पुलिस ने शिकायत पर मामला दर्ज किया है और जांच शुरू कर दी है।
दर्री थाना क्षेत्र के अंतर्गत अयोध्यापुरी में पार्वतीबाई निवासरत है, जिसके यहाँ पिछले रात्रि चोरी की घटना हुई। लोगों के घरों में सामान्य कामकाज करने के साथ पार्वती अपने परिवार का भरण पोषण करती है। जांजगीर चांपा ज़िले में रहने वाले उसके रिश्तेदार के यहाँ वैवाहिक समारोह आयोजित था, जिसमें पार्वती का पूरा परिवार शामिल होने गया था। इस बीच मकान को सूना पाकर चोरों ने ताला तोड़कर सोने चांदी के जेवर और सत्तर हज़ार नगद रकम पार कर दी। जांजगीर चांपा से अयोध्यापुरी लौटने पर यहाँ का नज़ारा देखकर पार्वती के होश उड़ गए।
बन जांजगीर गए थे?
जांजगीर। हाँ शादी में।
हाँ तो सभी लोग गए थे क्या?
तो हाँ।
तो कितने का चोरी हो गया है?
अब वही सत्तर हजार पैसा रही से बताथे अलमारी में।
जी।
और झुमका रही से और सांटी रही से बीस तोला के और वही राकेट रही से मंगलसूत्र भैया।
जी।
और एक ठन बाली रही से वह सोना के छोटे वाला ओकर बेटी के और एक ठन टाप रही से।
यानी कि पैसा और सोना चांदी ही चोरी किया है।
हाँ हाँ हाँ।
पीड़ित पक्ष के द्वारा अपने घर पर चोरी की घटना होने के बारे में दर्री पुलिस को अवगत कराया गया है, जिस पर चोरी का प्रकरण दर्ज किया गया है। पुलिस ने बताया कि इलाके के कुख्यात चोरों की कुंडली खंगाली जा रही है ताकि अयोध्यापुरी में हुई चोरी की घटना को लेकर अहम नतीजे प्राप्त किए जा सकें। जमनीपाली से मणिपाल निमजा के साथ संतोष पटेल की रिपोर्ट।